राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रचार अब अंतिम दौर में पहुंच चुका है। 18 जुलाई को वोटिंग होनी है। एनडीए उम्मीदवार Draupadi Murmu और विपक्षी दल के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा के बीच कड़ा मुकाबला दिखाई दे रहा है। दोनों ने चुनाव प्रचार में अपनी पूरी ताकत लगा दी है। आज Draupadi Murmu राजस्थान पहुंची थी, जहां राज्य BJP की ओर से कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, लेकिन ये कार्यक्रम विवादों में फंस गया।
BJP हाईकमान राजस्थान में पार्टी की गुटबाजी से पहले ही परेशान दिख रहा है। राज्य BJP के अंदर करीब आधा दर्जन गुट बने हुए हैं। हर गुट अपने नेता को आगे रखने की कोशिश करता है, जिसके चलते पार्टी की बैठक में टकराव देखने को मिलता रहता है। 15 से 16 जून को जब कोटा में राज्य BJP कार्य समिति की बैठक बुलाई गई थी तो वसुंधरा राजे सिंधिया बिना भाषण दिए ही बैठक छोड़कर चली गई थी। और आज जब राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार Draupadi Murmu प्रचार के लिए जयपुर पहुंची तो BJP के दिग्गज नेता एक बार फिर आपस में भिड़ गए। BJP सांसद किरोड़ी लाल मीणा और विधानसभा में पार्टी के उपनेता Rajendra Singh Rathore के बीच जमकर विवाद हो गया। दोनों नेताओं के बीच जमकर तू तू मैं में चली। जुबानी लड़ाई हाथापाई तक पहुंचती दिखने लगी थी। मामला ज्यादा बढ़े इससे पहले केंद्रीय मंत्री Gajendra singh shekhawat की एंट्री हो गई। उन्हें बीच बचाव करना पड़ा। दोनों को शांत कर अलग अलग किया। पार्टी के दोनों ही दिग्गज एक दूसरे पर पार्टी को कमजोर करने के आरोप लगा रहे थे। दरअसल राजस्थान में राजेंद्र राठौड़ को मुर्मू के इलेक्शन एजेंट की जिम्मेदारी दी गई है। राजेंद्र राठौड़ ही Draupadi Murmu के दौरे की सारी व्यवस्थाएं देख रहे हैं, लेकिन कार्यक्रम स्थल की व्यवस्थाओं को लेकर किरोड़ी लाल भड़क उठे। किरोड़ी लाल ने राठौड़ पर आरोप लगाया कि उन्होंने चापलूसों की भीड़ जोड़ रखी है। पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ताओं को कार्यक्रम में शामिल होने से रोका जा रहा है। पार्टी कार्यकर्ताओं को कार्यक्रम स्थल पर प्रवेश करने नहीं दिया जा रहा है। किरोड़ी लाल की नाराजगी का कारण था कि उनके समर्थकों को कार्यक्रम स्थल पर जाने नहीं दिया गया था। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि जब BJP एक कार्यक्रम बिना विवाद के नहीं करा पा रही है तो फिर अगले साल होने वाले विधानसभा चुनावों में गहलोत सरकार को कैसे चुनौती दे पाएगी। DB live ki report.